कुछ दिन पहले आपने गुजरात की एक तस्वीर देखी थी उस वीडियो में आपने देखा था कैसे करीबन 25 नौकरियों के लिए 15 लाख लोगों की भीड आई थे यह युवा बेरोजगार है यह भारत का युवा है और आज एक और वीडियो वायरल है जो मुंबई के एक क है कि अगर मध्य प्रदेश्य भाजपा के विधायक यह कहते हैं कि आप पंक्चर की दुकान खुलो प्रदान मंत्री जी कहते हैं कि आप पकोड़े तलो आप नाली का गैस निकाल लो तो यह बता रहा है कि भारतिय जंताबाटी की सरकार नोकरी देने में विफल है दो करोन नोकरियां हर साल देने की बात हुई थी और उन दो करोन नोकरियों के बजाए पांच किलो वाला जो अनाज मुफ्त का सोकॉल बताया जो दरजल मुफ्त का नहीं है जो अधिकार के तहित क्योंकि जो खाद्दे सुरक्षा अधिनियम कॉंग्रेस पार्टी की सरकार 2013 में ला संसादनों पर कि और ये इनको मिलना जाए लेकिन ये जो नोकरियां नहीं मिल रही है इसके जिम्मेदार कौन है दो करोन नोकरी हर साल के साब से 10 साल में 20 करोन युवा जो है वो नोकरी पा जाते है फिर वो कहते हैं कि नोकरियां कोई सरकारी नहीं होती तो आरक्षन तो सर अब इंडिया आलाइंस की सरकार आएगी, तो वो इसका जो दाइरा है, वो बढ़ा कर क्या करती है, वो देखने वाली बात तब होगी, लेकिन इस वक्त अगर हम आरक्षन की बात करते हैं, तो वो बेसिक लिए नौकरियों के लिए ही होता है, और आरक्षन की बात होती है, आप कहते हैं, आप खतम नहीं कर रहे हैं, मगर आप जो वेकिन्सीज हैं, उनको भरते नहीं, और जो आप पेपर लीक देख रहे हैं, उसमें गड़बडियां देख रहे हैं, अहनियम में ताइं देख रहे हैं, और देख रहे हैं कि कैसे लोग जो नौकरियां पा जाते हैं या जिनकी भरतियां हो जाती हैं या जो admission exams तक में हो जाते हैं हर जगा पर तो धानले बाजी चल रही है इसलिए जो admissions में जो नौकरियों में आरक्षन है वो तो तभी ठीक से implement होगा जब आप उसे ठीक से implement होने द जालम है सरकार के आंकड़े अजीब हो गरीब आते रहते हैं और फिर वो कहते हैं कि जी इतनों को नौकरियां दी तो यह सब कौन है यह कौन बताएका